हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम प्रोनाउंस के बारे में पढ़ेंगे और उस प्रोनाउंस के काइंड्स के बारे में, यानी कि प्रोनाउंस कितनी तरह के होते हैं। तो बच्चों सबसे पहले हम ये समझते हैं कि हम प्रोनाउन कहाँ पर यूज़ करते हैं, किस तरह से यूज़ करते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर सेंटेंसेस लिखे हुए हैं, Ritesh is my friend, Ritesh plays football and cricket, Ritesh studies in class four. या इसको हम दूसरी तरीके से भी लिख सकते हैं। यहाँ पर हमने सब नाउन यूज़ किए हैं, रितेश, रितेश, रितेश। अब हम इसको दूसरी तरीके से किस तरह से लिख सकते हैं प्रोनाउन यूज़ करके, जैसे Ritesh is my friend, he plays football and cricket. तो ही जो है हमने इस सेकंड रितेश की जगह पर ही प्रोनाउन यूज़ कर दिया। He studies in class four, तो यहाँ पर भी हमने थर्ड रितेश की जगह पर ही प्रोनाउन यूज़ कर दिया। तो बच्चों इस तरह से हम नाउन को रिप्लेस कर सकते हैं प्रोनाउन से, तो इसको हम, अ, प्रोनाउन बोलते हैं। इसी तरह से दूसरे सेंटेंस में Aman and Shivansh go for a morning walk, Aman and Shivansh are good friends. तो अमन एंड शिवांश की जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, पहले सेंटेंस में हम अमन एंड शिवांश ही लिखेंगे, लेकिन दूसरी जगह पर जब अमन एंड शिवांश आया है तो उसकी जगह पर हम प्रोनाउन यूज़ करते हैं। दो लोगों के लिए हम दे यूज़ करेंगे, तो they are good friends. तो दे यहाँ पर अमन एंड शिवांश को रिप्लेस किया है प्रोनाउन दे ने। इस तरह से हम प्रोनाउंस को यूज़ करते हैं। इसके बाद बच्चों थर्ड सेंटेंस में I have a rat, I keep rat in a box, the rat is white in colour. तो हम क्या लिख सकते हैं, I have a rat, I keep it in a box. Rat की जगह पर हमने इट लिखा। सेकेंड टाइम रैट आया तो उसकी जगह पर इट लिखा। The rat is white, तो the rat की जगह पर फिर से it use किया, it is white in colour. तो ये जो इट है इसको हम प्रोनाउन बोलते हैं। तो इस तरह से बच्चों हम कह सकते हैं कि प्रोनाउन क्या है, प्रोनाउन ऐसे वर्ड्स होते हैं जिसको कि हम नाउन की जगह पर यूज़ करते हैं। अब हम पढ़ते हैं काइंड्स ऑफ प्रोनाउन। प्रोनाउन कितनी तरह के होते हैं। तो सबसे पहले होते हैं पर्सनल प्रोनाउन। पर्सनल प्रोनाउन क्या है, जो कि किसी पर्सन, कोई भी एनिमल, कोई भी चीज़ या प्लेस के बारे में होते हैं। जैसे कि I am Kunal, तो आई किस लिए है यहाँ पर, कुणाल की जगह। कुणाल कौन है, पर्सन है। She likes to dance, she कौन है, गर्ल है, पर्सन है। I play hockey, तो हॉकी क्या है, एक चीज़ है। You and her friend, तो इस तरह से इनको हम पर्सनल प्रोनाउन बोलते हैं। अब हम देखते हैं पर्सन्स। पर्सन्स जो होते हैं बच्चों तीन तरह के होते हैं किसी भी sentence, first person, second person और थर्ड पर्सन। तो सबसे पहले फर्स्ट पर्सन समझते हैं क्या होता है। तो जो व्यक्ति बात कर रहा होता है, जैसे यहाँ पर मैं आपसे बात कर रही हूँ तो मैं फर्स्ट पर्सन हूँ। तो जब जो बोलने वाला होता है उसको हम फ़र्स्ट पर्सन बोलते हैं, जैसे I, me, we, our, us, mine. और सेकंड पर्सन कौन होता है? जिससे हम बात कर रहे हैं, जिस व्यक्ति से हम बात कर रहे हैं उसको हम सेकंड पर्सन बोलते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं आपसे बात कर रही हूँ तो मैं फ़र्स्ट पर्सन हूँ और आप सेकंड पर्सन हैं। तो इसके लिए हम कौन से वर्ड यूज़ करते हैं? You and yours. इसके बाद थर्ड पर्सन होते हैं जब हम, मैं आपसे किसी तीसरे व्यक्ति के बारे में बात करती हूँ जो यहाँ पर प्रेजेंट नहीं है, तो उसको हम थर्ड पर्सन बोलते हैं। जैसे कि he, she, him, it, they. तो इस तरह से फ़र्स्ट, सेकंड और थर्ड पर्सन होते हैं। अब हम प्रोनाउन के जेंडर्स और नंबर्स के बारे में पढ़ते हैं। Pronouns में जेंडर और नंबर भी होते हैं। जैसे फ़र्स्ट पर्सन के लिए सिंगुलर नाउन होते हैं आई, मी और माइन, और प्लूरल नाउन होते हैं we, us, plural pronoun होते हैं we, us, our. और सेकंड पर्सन के लिए you and yours singular noun के लिए, सिंगुलर प्रोनाउन के लिए यूज़ करते हैं, और you and yours he plural pronoun के लिए। इसी तरह से थर्ड पर्सन में सिंगुलर प्रोनाउन के लिए he, his, him, she, her, hers, it, its, और प्लूरल के लिए they, them, theirs, इस तरह के वर्ड यूज़ करते हैं। तो बच्चों ये आपको समझ में आ गया पर्सनल प्रोनाउन। इसके बाद सेकंड होता है डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। डिमॉन्स्ट्रेटिव जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, ये चीज़ों के बारे में हमें बताता है कि this, this मतलब ये, जब हमारी कोई चीज़ पास में होती है और एक होती है नंबर में तब हम उसको दिस बोलते हैं, और जब दूर की कोई एक चीज़ के बारे में हम डिफाइन करते हैं तो उसको हम दैट बोलते हैं। और जब पास में बहुत सारी चीज़ें होती हैं तो दीज हम यूज़ करते हैं, और जब दूर की बहुत सारी चीज़ों के बारे में बताना होता है तो हम those use करते हैं। तो ये this, that, these और दोज ये चीज़ों को बताने के लिए यूज़ किए जाते हैं, इसलिए इनको हम डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन बोलते हैं। इसके बाद तीसरा होता है इनडेफिनिट प्रोनाउन। इनडेफिनिट का मतलब होता है बहुत ही जनरल तरीके से किसी के बारे में हम बताते हैं कि सम, और उसके लिए हम कौन से वर्ड यूज़ करते हैं, somebody, many, others, others are responsible for it, somebody मतलब जिसका कुछ फिक्स नहीं होता कि कोई भी हो सकता है, एनीबडी, मैनी, इनको ये वर्ड्स जो होते हैं इनडेफिनिट Pronouns में होते हैं। इसके बाद होता है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन में क्या होता है बच्चों, जो सेंटेंस में जो सब्जेक्ट होता है, सब्जेक्ट का जो काम होता है वो उसी के ऊपर रिफ्लेक्ट होता है। Action of subject reflects upon itself. जैसे कि my self, जैसे I do my work myself, मैं अपना काम खुद करती हूँ, तो जो काम किया जा रहा है वो मेरे ऊपर खुद रिफ्लेक्ट हो रहा है my self word से। हर सेल्फ, ये वर्ड्स इसमें यूज होते हैं, myself, herself, themselves, ourselves, तो ये होते हैं रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। इसके बाद होते हैं इंटेरोगेटिव प्रोनाउन। इंटेरोगेटिव जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, इसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस प्रोनाउन से, जैसे कि where, which, who, when, where, ये, ये जो वर्ड्स होते हैं डब्ल्यू एच वर्ड्स, ये इंटेरोगेटिव Pronouns होते हैं।
तो अब ये था प्रोनाउन के टाइप्स के बारे में। अब हम इसकी एक्सरसाइज की हेल्प से इसको समझते हैं। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन में हमें प्रोनाउंस को सर्किल करना है सेंटेंस में। तो first one, they are also doctors, तो यहाँ पर दे प्रोनाउन यूज हुआ है। He is not a student, तो ही प्रोनाउन है। Tell them not to beat him, तो देम भी प्रोनाउन है और हिम भी प्रोनाउन है। इस तरह से हम सेंटेंस में प्रोनाउंस को पहचानते हैं। इसके बाद बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें पर्सनल प्रोनाउन फिल करना है। तो Rahul stood first in the class, he will get a reward. Your brother came here yesterday, he forgot his book in the room. Your name is Akash, you are a good student. इस तरह से हम यहाँ पर प्रोनाउन फिट कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में बच्चों हमें रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लिखने हैं। जैसे we made our programme our self, he can not cook his food himself. इस तरह से हम सेंटेंस को कंप्लीट करते हैं। The dog hurt itself, खुद से उसने अपने आप को हर्ट किया। इस तरह से हम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन फिट करते हैं। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें इंटेरोगेटिव प्रोनाउन लिखना है। जैसे इज दिस साइकिल, तो हुज इज दिस साइकिल, ये साइकिल किसकी है। इसके बाद dash is your favourite vegetable, what is your favourite vegetable या which is your favourite vegetable, कुछ भी हम लिख सकते हैं। वाई वर यू वीपिंग या when were you weeping, कुछ भी हम लिख सकते हैं। वेयर इज योर स्कूल, इस तरह से हम इंटेरोगेटिव प्रोनाउन यूज़ करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें सुटेबल प्रोनाउंस लिखने हैं। Dash will come if you reach me, तो I I will come, I will come if you reach me. Tell her to come tomorrow. इस तरह से हम इनको कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये था बच्चों प्रोनाउंस के बारे में और प्रोनाउंस के टाइप के बारे में कि प्रोनाउंस कितनी तरह के होते हैं और किस प्रोनाउन को हम कौन से वर्ड होते हैं उसमें और कहाँ यूज़ करते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.